रावण का वध करने के बाद राम जी खुश थे या दुखी थे? रावण का वध करने के बाद यहां आकर श्री राम ने किया था पश्चाताप, वर्षों तक तपस्या में रहे थे लीन। आज हम आपको बता रहे हैं एक ऐसी जगह के बारे में जहां लंकापति रावण को मारने के बाद श्री राम आकर ध्यानमग्न हो गए थे। साथ ही उन्होंने वर्षों तक तपस्या कर रावण को मारने का पश्चाताप भी किया था। जी हाँ, यह पुराणों में भी कहा गया है कि भगवान श्री राम को रावण के मारे जाने का दुख भी था। रावण भगवान शिव का महाभक्त था, उसे मारकर पाप के भागी न बने इसलिए श्री राम ने तपस्या भी की थी। यह जगह है उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले के चोपता से तीन किलोमीटर दूर स्थित चंद्रशिला। यह शिला महादेव के दुनिया में सबसे ऊंचे शिवालय तुंगनाथ धाम के पास है, इसलिए इस मंदिर से भगवान राम का भी कनेक्शन है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। पुराणों में कहा गया है कि रामचंद्र शिव को अपना भगवान मानकर पूजते थे। कहते हैं कि लंकापति रावण का वध करने के बाद रामचंद्र ने तुंगनाथ से डेढ़ किलोमीटर दूर चंद्रशिला पर आकर ध्यान किया था। रामचंद्र ने यहाँ कुछ वक्त बिताया था। चौदह हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित चंद्रशिला पहुंचकर आप विराट हिमालय की सुदंर छटा का आनंद ले सकते हैं। चंद्रशिला के टॉप पर पहुंचकर हिमालय के नंदा देवी, त्रिशूल और केदार डोम का खूबसूरत नज़ारा दिखता है। ये ट्रैक इजी होने की वजह से काफ़ी फेमस है, यहाँ तक कि इसे सात साल से बड़े बच्चे भी ट्रैक कर सकते हैं। तुंगनाथ की खूबसूरती देखते ही बनती है। यह सबसे ऊंचाई पर स्थित है। इसकी महत्ता इसलिए भी बढ़ जाती है क्योंकि यह पंच केदारों में से एक माना गया है। कहते हैं कि तुंगनाथ में बाहू यानी शिव के हाथ का हिस्सा स्थापित है। यह मंदिर करीब एक हजार साल पुराना माना जाता है। पंचकेदारों में द्वितीय केदार के नाम प्रसिद्ध तुंगनाथ की स्थापना कैसे हुई, यह बात लगभग किसी शिवभक्त से छिपी नहीं। कहा जाता है कि महाभारत के युद्ध के बाद पांडव अपनों को मारने के बाद व्याकुल थे। इस व्याकुलता को दूर करने के लिए वे महर्षि व्यास के पास गए। व्यास ने उन्हें बताया कि अपने भाइयों और गुरुओं को मारने के बाद वे ब्रह्मा हत्या के कोप में आ चुके हैं। उन्हें सिर्फ महादेव शिव ही बचा सकते हैं। व्यास ऋषि की सलाह पर वे सभी शिव से मिलने हिमालय पहुंचे, लेकिन शिव महाभारत के युद्ध के चलते नाराज थे। बताया जाता है कि पांडवों ने ही इस मंदिर की स्थापना की थी। तुंगनाथ की चोटी तीन धाराओं का स्रोत है, जिनसे अक्षकामिनी नदी बनती है। पुराणों में कहा गया है कि रामचंद्र शिव को अपना भगवान मानकर पूजते थे। धन्यवाद। हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट में जय श्री राम और हर हर महादेव लिखना न भूलें।